पूरियर जंग सन उन्निस सो चातर में आजी राम नौमी के दिनों का गाट रिद्वार पसरी राम जनम भूमी ट्रस्ट के ट्रस्टी परम पूजनिय स्वामी परमानंद गिरी जी महाराज के आसिरवास से ग्यारा वर्ष की उमर में सन्यासी जीवन धारन किया गुरुवर पूजनिय स्वामी परमानंद गिरी महाराज भारत के सरुस्रेश संतों में से एक हैं जिनोंने राम जनम भूमी के लिए भी बहुत संदर्श किया है उनके सानिद्य में रहकर स्वामी अनुभूता नंद महाराज ने अपना सन्यासी जीवन शुरू किया और हरिद्वार रिषिकेश विद्यालों से शिक्सा ग्रैन की गुरुकुल कांडी विश्विद्याले से उच्चतर शिक्सा ग्रैन की उसके बाद अब तक समाज के हित में देश के हित में और लोगों के जीवन बदलाव के हित में अने कार्य के उत्तर परदेश मुख्यमंत्री योगी अधित्यनात के साथ भी स्वामी अनुभूता नंद महाराज ने कहीं कार्यों में हिस्सा लिया तेज निगाए चैनल पर देखिए स्वामी अनुभूता न श्री राम जन भूमी ट्रस्ट के ट्रस्टी भी हैं आचायर प्रवर युग पुरुष्ट महामनले सर्थ पुज्य स्वामी पर्मान गिरी जी महराज जो बहुत ही एक उच्चितम कोटी के सन्यासी हैं और जीवन में जिनका कोई ग्यान के अर्थ में सानी नहीं रहा मुझे जहां तक लगता है भारत के इने गिने विद्वानों में उनकी गंड़ना आज भी होती है अईसे महापुरुस के चरणों में आने का सवभाग्य मिला और सन 74-74 में 1974 में हम उनके चरणों में जब हरिद्वार कुम्म में पहुंचे तो वहाँ पर हम लोगों का सन्यास हुआ हम चार सन्यासी थे मेरे चार गुर्भाई एक रियासत की रानी थी माता जी एक मेरे गुर्भाई स्वामी परंप्रतास जी आचारी और एक स्वामी चित्प्रतास अनन जी महारा जो ब्रंदावन में रहते हैं और एक मेरा हम चार लोगों का सन्यास एक साथ हुआ था नौका घाठ हरिद्वार राम नौमी के दिन, इसलिए राम नौमी हमारे लिए दोहरे लाप बाली है, गुर्चरणों का इसमर्ण भी होता है और भगवान राम जो इस धरा का संदरी हैं, भगवान राम जो इस धरा की मरियादा हैं, भगवान राम जिनों ने अपने जीवन को अंतियोदय के साथ भागे से मिली है तो तब से ले करके हम पढ़ने के लिए गए अब्धूत मंडल परमार्थ रिकेतन रुषिकेस परमार्थ आश्यम हरिद्वार और गुर्कुल कांगरी विश्विद्याले इस तरह से उच्चितर शुच्छा गुर्देयों के साने धिमें उनकी करपा से हमको मिली और उनी के कारियों से जुड़ करके उनी के सेवा कारियों से जुड़ करके अध्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक सभी तरह के सेवाओं के साथ जुड़ करके हम सब लोग लगे रहे हमारे गुर्देयों पूरे देस भर में भर्मन करते रहे और उन भर्मन के माध्यम स अध्यात्मिक जागरती के रूप में सब जगे सम्मेलन होते थे भक्ति योग विदान सम्मेलनों से हम लोगों ने लाखों लोगों को जोड़ा, लाखों लोग हमारे गुर्देव के अन्याई बने, सन्यासी बने और सब ने मिल करके अध्यात जगत में गुर्देव के पक्चिन्हों पर चलकर काम किया उनमें हमारी गुर्बहन साद्वीरी तंभराजी गी हैं जिनोंने वात्सले ग्राम बरंदावन में बनाया हुआ है और बहुत सारी संस्थाओं का निर्मार हुआ तो यहां दिल्ली में अखन परंधाम, कित्र पूट में, बरंदावन में उजयन में हमारे महामनले सर पुझिस्वा में सांती सुरूपारंजी महाराज रहते हैं वो देखते हैं इंदौर में तो ऐसे करके जगे जगे बहुत संस्थाओं का स्थापन हुआ गवसालाइं बनी अन्नक शेतर खुले और इतने दिनों में इतना कारी हुआ है रामजन मुमी आंदोलन में तो हमारा पूरा परिकर महाराज जी के पीछे चल करके और आज इतने बड़े उद्देश की पूर्ती के लिए जो कारी किया गया है उसमें बहुत महापुर्शों का योगदान रहा विश्वंदू परिशत का और उसके साथ साथ जो पूजे स्वामी गामदेव जमाराज अखिल भारती संद समीती के मुख्य रहे किनों ने अखिल भारती संद समीती खड़ी की हमारे महंत नित गुपाल दास जी महराज और पूजे योगी आदितनाग जी महराज जी के गुर्देव और पूजे स्वामी परमदास जी महराज अयुद्ध्या के ऐसे करके और हमारे आधरनी हिंदू हदर संब्राट असोक सिंगल जी ये सबी लोग इस बहुत बड़े कारी में लग करके देश में हिंदू जागरन हुआ राम जी की महिमा को लोगों ने समझा और अवद में जो पान सो वर्सों से लगातार युद्ध की विभीषका की तरह युद्ध हुए और हमारे लाखों कारी करताओं ने बलिदान दिया उस बलिदान का आज परिणाम हुआ इकोर्ट के माध्यम से हमको श्री राम जन्रुमी राम लला का स्थान उपलब्ध हो गया और अब भगवान का दिब भब मंदिर बनने वाला है तो हम सभी देशवासी उत्साहिद हैं और आज राम लूमी भी है तो राम लूमी में हमने कई चीजों पर विजार किया जैसे इस समय कोरोना के महमारी की बिमारी पूरी दुनिया में आई हुई है भारत में भी उसने पाउपसारे और कुछ इस तरह का वातवन बना जिससे लगता था कि देश को कैसे बचाया जाए तो हमारा जो नेत्रित तो है आज आदर्नी हमारे जो सजग प्रहरी इस देश के हैं राष्ट के रक्षक आदर्नी मोदी जी प्रदेश में हमारे योगी जी आदिक बैठे हुए हैं और इन लोगों ने विचार किया क्या करना चाहिए देश सुरक्षित रहे समाज सुरक्षित रहे राष्ट सुरक्षित रहे उसके लिए लोगडाउन करना मजबूरी बन दे और आज पूरे देश को लॉगडाउन कर दिया गया इसलिए आज राम जी का उत्सो भी पूरी तरह से हम लोग धूमधाम से उस तरह नहीं मना पाई जैसे हर साल करते थे लेकिन सब सुरक्षित रहें सब भय मुक्त रहें सब चिंता मुक्त रहें और कोरोना को जीते हैं इससे हारना नहीं है तो अगर ये हमारे मन में है तो राम जी उस पर कृपा कर रहे हैं मातारानी के व्रत कलते रहे हैं हम सबने अनुस्थान किया है शक्ति का जागरण किया इन सब चीजों के प्रभाव से यह इतनी बड़ी महाबारी की विमारी मैं समझता हूं कि अत्षीक्र ही हार करके और समाप्त हो जाएगी तो यह जो आज का दिन है बड़ा पावन दिन है और दूसरी बात हमारे आचुकी कंचके बिठाई जाती ही तो कोई लोग अस्तिमी को क करते हैं तो हमने एक आवाहन किया कि बेटियां तो नहीं आपाएंगी कंचया नहीं आपाएंगी क्योंकि लॉक्डाउन लगा हुआ है इसलिए आना जाना सब के लिए दुरलवे सब अपने घरों में ही रह करके घर में पूजा पाट करें घर में बंदन करें दोपहर में राम की आरती करें प्रशाद बाटें कीरतन करें नाम जब करें जिससे देश को भल मिलें और इसके बाद सबेरे जो कंचक की जाती है उनमें जब कंचके नहीं आएंगी बेटियां नहीं आएंगी तो हमने कहा कि एक और सुन्दर पहलू है नौ गायों का संकल्प करके क्योंक के लिए भूसा के लिए बाट के लिए या जो सवामनी वगएरा करते हैं इस तरह से सोच करके गायों के लिए इतना करें वही पुर्णी मिलेगा पूरिया चंब पूरिया चंब पूरिया चंब